वास्ट अप गाइज मैं हूँ समीर खान और आप देख रहे हो बीश्ट फिटनेस अगर आपने चैनल भी तो सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज सामने आपके आगया हो और रेट कर बटन क्लिक करें सब्सक्राइब हो जाएगा एंड गाइज और नोटिफिकीशन बेल को सेलेक्ट कर दें जिससे आप नोटिफिकीशन मिल जाई आपके फोन के तो गाइज सब्सक्राइब जरूर करें एंड इंस्ट्राग्राम पर फॉलो करें यह रा अकाउंट डिस्क्रिप्शन पर लिंक है फॉलो करें कोई भी आपको क्यों सकते हैं उसे तो यहां पर मुझे सबस्क्रिफिकशन पर इंसे फ फूरा देखना अगर आप बीडियो मिस्स कर दोगे तो क्या होगा? आपको समझ में नहीं है क्या करना है? तो पूरा देखना फिर आपका आपका भी डूल आप बढ़ेगा आपका भी बाइसेफ्स बढ़ेगा तो चलो गाइस वीडियो स्टार करते हैं तो गाइस मैं ऐसा कोई टेप्स नहीं बताऊगा आपको जैसे आपने देखा होगा कोई टॉप 3 टेप्स या टॉप 5 टेप्स सब नहीं मैं आपको एक शॉट वीडियो जल्दी बताऊंगा सभी कुछ उसमें बता दूगा तो चलो पहली टेप्स कह सकते हैं आप इसकार्ट करते हैं तो पहला जो हमारा है वह है बाइसेफ्स को हफते में 3-4 बार करना यह सबसे बड़ी गलती हो सकती है जो लोग यंग मसल्स उतनी दीर को मसल्स हमारी पंप हो जाती है तो पंप जब हमारी मसल्स हो जाती है तो उनको क्या लगता है हमारा बढ़ ला है फिर घर जाते हैं उनका जैसा था वैसे ही हो जाता है तो वह मसल्स फिर ब्रेक होने लगती है बनने के बाद तो यह आपको बलती नहीं करन यह हमारी recovery के लिए भी time चाहिए क्योंकि guys हमारा biceps बहुत ही जादा छोटा muscles है अगर हम as compared to अगर हम अपने chest और back से compare करते हैं तो हमारा hand और biceps बहुत ही छोटा muscles है तो यह recover जल्ली हो जाता है बट इसको recover होने के लिए भी time चाहिए तो कम से कम guys हमारे hand या biceps triceps को recover होने के लि दिन तीन दिन दो से तीन दिन आप रख सकते हो इतना time चाहिए आपका recover होने के लिए तभी आपकी जब आप दुबारा से उसको train करोगे तो आपका क्या होगा तब वो आपके result देगा नहीं तो अगर आप हापते में तीन से चार बार train करोगे तो आपका क्या होगा मसल्स बिलेक होती जाएगी आपकी recovery होगी नहीं तो आपका size और चोटा हो जाएगा आपकी body tight हो जाएगी आपने कई बार जिम में लड़कों को देखा होगा उनकी एकदम body tight हो जाती है एकदम जैसे अपन टॉबल ले ले तो टॉबल कैसे पकड़के nature देते है उस type की body हो जाती ह आप दो से तीन दिन का आपको gap लगना है एक्जामपल में आपको दूँ जैसे आप Monday को आपने लगा लिए बाइसे फिर आप दो से तीन दिन का gap दें Tuesday gap Wednesday gap and Thursday again and repeat आप दोबारा से बाइसे को train कर सकते हो तो आपका दो से तीन दिन का gap हो गया आपने Monday को किया उतना आधा Monday आ आपका gap हुआ और जब आप Thursday को जा हुए तब आपका other day gap हुआ तो आपका total मिला के कम से कम धाई से तीन दिन बन गए तो आपका recovery भी हो गई आपका वाइसे का next turn भी आ गया और आप दुबारा से इसको train कर सकते हो फिर आपने Thursday को train किया फिर आपका Friday Saturday and Sunday आपका off biceps को off बाक कर रहा हूं वो लोग जितना train करते हैं वो नहीं पता मैं आपको नेचुरली बता रहा हूं जो हम supplement बगएरा पर चलते हैं हम लोग आप लोग सब लोग वो दो बार train कर सकते हैं वीग में अगर उनको अच्छा biceps चाहिए बार बार train करने से कुछ नहीं होगा एंग आपनी लिग में अपने कल रहा है मुमें आपको जो मसल सब्सक्राइब कर रहा है जो हमारी मतलब जो हमारा टेंशन जा रही वो शुल्डर पर जा रही बाइसे जाई नहीं रही है अगयस आप इंजड होने वी आपकी काफी चांसे थे तो ध्यान रगए ठोड़ा सा आपको क्या क में आपकी जो elbows है हमारे वाइस हमें यही ध्यान देना होता है जो हमारा डेंज आप मुशन है वह कितना ज्यादा तो बेट इतना लें जितना वाइस हमें पर्काओट हैन चलते हैं अगर हम झाले हैं तो तक अपना त्रीप जब आप अच्छा अपना गेन कर लोगे तब आपको ऑटो मेटल की आपका बाइसेप दिखने लगेगा तो ध्यान रगें गाई तोड़ा सा ट्रैसेप को भी ट्रेंड करें ऐसा नहीं है जब यह आपका है खाली बाइसेप से आपको कुछ भी नहीं होने वाला ट्रैसेप पर ध्यान देना है बस आपनी ट्रैसेप को दोनों को ट्रेंड करोगे तब आपको एंड जाके देखेगा एंड काईज अगेन एंड मिश्टेक बाइसेप के एक ही पार्ट को बार बार ट्रेंड करना कहने का मतलब काईज बाइसेप से हमारा इसमें भी दो पार्ट होते हैं ब्रैकी है यानि यह वाला पार्ट लोग क्या करते हैं का फ्रेंड बस कर लगाली या टम्बकर खाली लगाली लगा लिए प्रेचर कर लगा लिए यह सब गैस कर्ल्स हैं यह आपके इस वाले पार्ट को आपका पीक है फ्रंट पीक इसको train करेगी बस ठीक है तो लोगग का इस लिए train नहीं होता है गास आप अगर करण कर रहे होगा आपको इसी इसी पर ट्रेन देना है तो आप दो एक्सेसाइज आपके लिए परफेक्ट इतना ही आपको करना है दो एक्सेसाइज आपका क्या करी उस पर टेंशन दे देगी दो एक्सेसाइज लग आप दो कर लो या प्रेचर कर लो या इंक्लान कर लो तो आपका कल्स हो गया अब आपको यह थेस्ट के पहले चिका oikeा की त्यक्रार कलने कोलड़ में हमारा उसको मेश में हुतरना है। हमें मझार और और यहां यहां से समय के apoy उनक पूर आता है है। तो आप 2 curl curl है कोई भी आप pressure curl कर ले या dumbbell curl कर ले तो बारबल curl छोड़ दे जितनी भी curl वाली exercise है बारबल curl guys pressure curl, concentration curl and dumbbell curl इन में से आपको दो ही करना है इसी में आपका फिरनेट पार्ट train हो जाएगा फिर आपको move करना है हेमर कल में जो हमारा यह वाला पार्ट है फिर आपको रोप extension करना है और आपको four arm को भी train करना है लड़के four arm को बूल जाते हैं जब आप guys तीनों चीजों को train करोगे और दो से तीन दिन का rest दोगे परफेक्ट exercise करोगे वेट अपने साब से लेके तब ही आपका एक hand बनेगा one up भूल राओ guys आपका कुछ भी नहीं मनेगा मेरी वीडियो को पूरा देखना आपको सब कुछ clear होगा ध्यान देना guys थोड़ा सा इस बात पर तो guys पूरा पार्ट आप train करें मैंने की आपको जैसा बताया triceps को भी आपको train करना है वाइस थोड़ी सी tips आपको लड़कों की मैं आपको confusion मता हूँ सोच रहे होगे लोग कि हमें अगर bicep triceps दो बार चलाना है तो किस तरीख ये चला है खिस तरीख से कहने का मतलब है अगर आपको bicep triceps week में दो बार करना है तो आपको क्या करना होगा biceps और triceps एक ही दिन perform करना होगा तभी आप नेश दिन कर पाओगे, इसमें काज कहा है, अगर कुछ को लड़के करते हैं, एक दिन biceps करी, अगले दिन triceps, सही है, गलत नहीं है, उसमें क्या होगा, दो बार नहीं कर पाओगे train, कैसे, जैसे आपने Monday को biceps किया, Tuesday को triceps किया, और फिर आपने दो दिन का gap दिया, यह दो आपके चार दिन तो इसी में वेश्ट होगा, बागी आपके लेक, शोल्डर, चेस्ट, बैक, आपका परोगे, बागी बॉड़ी पार्ट, जो हमाली ज़रूरी है, दोनों सही है, अलग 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 भी कर सकते हो, एक साथ भी, अगर वीक में दो बार करना है, तो biceps तो triceps एक साथ करना होगा, और अगर आपको वीक में एक ही बार करना है, biceps triceps, तो आप अलग अलग भी कर सकते हो, एक साथ भी कर सकते हो, वो आपको उपर depend करता है, बस दो से तीन दिन का gap चाहिए आपको, तो आप एक ही साथ करो, biceps triceps, मेरे आपको best रहेगा, दो से तीन का gap, तो यही थी में आज की tips, थोड़ा सा ego lifting ना करें, बेट अपने हिसाब से रखें, कल वाली exercise को दो से तीन करें, जादा ना करें, बाकि आपका रखियाय को train करें, अपने four arms को train करें, side body muscles part को, triceps को भी train करना है, साथ में, तभी आपको hand बनेगा, and आपको weight अपने subscribe कर देना, अगर आप नए आयो, subscribe कर जाना, इन bell icon को दबा के जाना, आपके भाई के channel लगाए, support कर दो, motivation मिलता है, support करने से, हिम्मत बढ़ती है आगे, और वीडियो लाने की, अच्छे से अच्छी आप लोग लिए, तो subscribe कर देना है, guys, Instagram पर आ जाना, follow कर लेना मुझे, को confusion हुआ आपकी, तो आप मुझे comment कर दो, मैं आपका comment में reply दे दूँगा, आपकी confusion दूर हो जाएगी, तो guys, मिलते हैं next video, thank you very much for all your love and support, ऐसा ही support करते रहें न, guys, and आप लोगों को next video में जल्दी से मिलूँगा, guys, subscribe जरूर कर लेना, and biceps की guys, पूरी video देखना नहीं, तो आप miss कर जाओगे, and guys, take care, bye bye.